उत्तर प्रदेश के अधिकारी अक्सर अपने अजब गजब कारणामों के लिए चर्चा में बने रहते हैं। आज हम आपको विकाज विभाग के ऐसे अधिकारी का कारणामा दिखाएंगे जिसे देखकर यकीनन आप भी सोच में पढ़ जाएंगे कि आखिर किस मंसा के तहट योगी सरकार के इन अफसरों ने या कारणामा कर दिखाया है। बस्ती मुख्याले से 20 किलोमीटर की दूरी पर एक ब्लॉक है। इस ब्लॉक छेतर में आने वाले गाउं गौरा धुंदा में बनाये गए सामुदाइक स्वावचाले की तस्वीरे आपको अचरच में डाल देंगे। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जिस तरह की सोच के साथ इस्तामुदाइक स्वावचाले का निर्मार कराया गया है वाकई में गजब का है। अब आप सोच रहे होंगे आखिर किस उद्देश के तरह जिम्मेदारों ने एक टॉयलेट के अंदर दो सीट लगा दी। क्या अधिकारी यही चाते हैं कि दो लोग एक साथ सौच करने जाएंगे और उनकी निज्यता का हनन हो। क्योंकि मसीनन की धुन में अधिकारी कुछ भी कर सकते हैं। गाउं में चेकेटरी और प्रधान ने 10 लाग की लागत से एक सामुदाइक सौचाले का निर्मार कराया। लेकिन आज तक इस सामुदाइक सौचाले का कोई भी व्यक्ति प्रियोग नहीं कर पाया। इसके पीछे का करण हिया है कि सौचाले बनाएं तो गएं मगर उनके दर्वाज आज तक नहीं लगें। और एक ही रूम में दो सीट होने के करण सायल ही कोई लोक लाज को ताक पर रखकर सौचाले का प्रियोग कर सके। इस पूरे मामले को लेकर जिला पंचायत राज अधिकारी ने बताया कि दो सी सेकेटरी को नोटीस जारी कर दी गई है और सक्ति निजदेश दिया गया है कि जल्द से जल्द उक्ति सामुदाइक सौचाले को ठीक करें। इसके अलावा रिपोर्ट मिलने के बाद सम्बंदित के खिलाप उनके अस्तर से कारवाई भी की जाएगी। उन्होंने कहा कि वे खुद मौके पर जाज करने गई थी और सामुदाइक सौचाले की हालत देखकर अचरच में पढ़ गई। कि आखिर ऐसा हो सकता है? देखिए हमारी खास रिपोर्ट नारद रिटन न्यूज पर। कामियाब मिली हैं।